यस स्टूडेंट्स, आज हम अपनी नेक्स्ट वीडियो लेके आए हैं CLASS-7THPHYSICSCHAPTER हमारा है लाइट। तो आज हम इसको आगे कंटिन्यू करते हैं। पिछली वीडियो में स्टूडेंट्स आप लोगों ने पढ़ा कि जो लाइट के डिफरेंट फिनोमिना है उनके बारे में हमने स्टडी किया, लाइट की करेक्टरिस्टिक्स के बारे में स्टडी किया कि लाइट की वैक्यूम के अंदर स्पीड क्या होती है, लाइट हमारे स्ट्रेट लाइन मूव करती है, ठीक है, और किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर जब लाइट गिरती है तो वो चारों दिशाओं में फैल जाती है। तो इस प्रकार के बहुत से पॉइंट्स हमारे थे, काफ़ी इम्पोर्टेंट थे। मैंने आपको नोटबुक में लिखने के लिए भी बोला था, तो आप लोगों ने आई होप लिख लिए होंगे। तो आइए आज हम अपने चैप्टर लाइट है इसको आगे कंटिन्यू करते हैं। तो देखिए काफ़ी इम्पोर्टेंट चीज़ आ गई हमारे पास अब, parallel beam of lights. A beam of lights where all the light ray are parallel to each other is called the parallel beam of light. जैसा कि आपको क्लियरली दिख रहा है कि जितनी भी लाइट्स हैं, ठीक है, मान लीजिए हम पैरेलल बीम ऑफ लाइट किसको बोलते हैं कि जो रे ऑफ लाइट है वो एक दूसरे के पैरेलल होती हैं, ठीक है, तो हम उनको एरो से दिखाते हैं। ये देखो आप चार एरोज हैं, ये एक दूसरे के पैरेलल हैं। तो अगर आपको पैरेलल बीम ऑफ लाइट दिखानी है कि बहुत सारी रे ऑफ लाइट हैं पैरेलल इंसिडेंट हो रही हैं या रिफ्लेक्ट हो रही हैं, तो आप उसको उन जो रेज हैं उनको पैरेलल में एरो से दिखाओगे। तो पैरेलल बीम ऑफ लाइट जैसा कि आप यहाँ फिगर सेवन पॉइंट सेवनटीन पॉइंट थ्री में देख पा रहे हैं, आप इस प्रकार से शो करेंगे। उसके बाद आता है students convergent beam of light, ठीक है, A beam of light which come from a broad source of light and converge at a point is called a convergent beam of light. देखो कन्वर्जन होता है बहुत सारी लाइट्स का एक पॉइंट के ऊपर मिल जाना, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जो लाइट्स है उसका कन्वर्जन हो रहा है, ठीक है, बहुत सी लाइट्स आ रही हैं और एक पॉइंट के ऊपर इकट्ठी हो रही हैं। तो इस फिनोमिना को हम कन्वर्जेंट बीम ऑफ लाइट बोलते हैं, ठीक है। इसमें बहुत सारी लाइट हैं वो एक पॉइंट के ऊपर मिल रही है। बिल्कुल इसका अगर हम रिवर्स देखें तो इसको हम बोलेंगे divergent beam of light. A beam of light which come from a small source and diverge out is called a divergent beam of light. ठीक है, कोई भी लाइट का सोर्स है और उससे लाइट निकल रही है और वो डिफरेंट डायरेक्शन में जा रही है, ठीक है, तो इस ये आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, इसको हम बोलते हैं डाइवर्जेंट बीम ऑफ लाइट। इसमें एक पॉइंट सोर्स है, उससे लाइट निकल रही है और वो डिफरेंट डायरेक्शन में जा रही है, जो कि फिगर 17.5 में आपको दिखाई दे रहा है।
तो ये जब भी आप parallel बीम ऑफ लाइट है या कन्वर्जेंट बीम ऑफ लाइट है, डाइवर्जेंट बीम ऑफ लाइट है, अगर आप उनको शो करेंगे तो ये जो फिगर दिए गए हैं आप इस प्रकार से शो करेंगे। अब देखिए, you must have noticed beam of light which come from different sources like a torch, a laser torch, lamp post in a park, search light of a power house, a circus show और the headlight of a car. देखिए, आप लोगों ने बीम ऑफ लाइट है ये ऑब्जर्व करी होगी, जो डिफरेंट सोर्स हैं, जैसे टॉर्च है, ठीक है, तो टॉर्च में आपने देखा होगा एक लाइट जा रही है, वो पैरेलल बीम ऑफ लाइट है। इसी प्रकार आपने लेज़र टॉर्च में देखी होगी, lamp post in a park में। तो ये बहुत से सोर्स हैं जिनके अंदर आपने ये बीम्स ऑफ लाइट देखी होंगी, ठीक है। कहीं पे ऐसा है कि लाइट है वो फैल रही है, जैसे आप गेम खेलते हैं, पबजी वगैरह खेलते हैं, तो नाइट में जब गाड़ी चलती है तो उस गाड़ी को आप देखोगे कि उसमें है ना लाइट गाड़ी से निकल के और फैल रही है, ठीक है। तो उसमें क्या हो रहा है, उसमें डाइवर्जेंट हो रहा है, ठीक है, वो उसमें आपको डाइवर्जेंट बीम ऑफ लाइट दिखाई देती है। एक टॉर्च है, उसको आप किसी के ऊपर फोकस करते हैं तो वहाँ जो टॉर्च से रे निकलती है वो हमारी पैरेलल बीम ऑफ लाइट है, ठीक है। इसी प्रकार से हमारा जो कन्वर्जन है, ठीक है, लाइट है पैरेलल आ रही है और रिफ्लेक्टेड सरफेस से टकरा के एक पॉइंट पे कॉन्सेंट्रेट हो रही है, तो वो हमारी कन्वर्जेंट बीम ऑफ लाइट का एग्जाम्पल है। अब हमारा आता है स्टूडेंट्स मिरर्स एंड इमेजेस, कि मिरर क्या होते हैं। सबसे पहले यही सवाल आता है हमारे सामने। तो mirrors are smooth surfaces of glass which are made reflecting by a polishing them silver on one side. देखिए, मिरर एक स्मूथ सरफेस होता है कांच का, गिलास का एक स्मूथ सरफेस होता है जिसकी एक साइड को तो हम सिल्वर से पॉलिश कर देते हैं। जब एक साइड को सिल्वर से पॉलिश करते हैं तो दूसरी साइड है वो काफ़ी रिफ्लेक्टिंग हो जाती है। आप लोगों ने मिरर को देखा भी होगा, आप अपने घर में भी देखा होगा, ठीक है। मिरर के पीछे आप पेंट देखेंगे, ठीक है, और एक साइड में जब हम एक प्लेन ग्लास लेते हैं उसकी एक साइड में सिल्वर की पेंट कर देते हैं, ठीक है, तो वो जो ग्लास है ना वो काफ़ी स्मूथ हो जाता है, उसका दूसरा सरफेस है वो काफ़ी स्मूथ और रिफ्लेक्टिंग सरफेस हो जाता है। An object kept in front of mirror has its image form due to reflection. ठीक है, अगर किसी मिरर के सामने कोई ऑब्जेक्ट रखते हैं तो जो इमेज बनती है वो रिफ्लेक्शन की वजह से बनती है, ठीक है।
The mirror in which you look at yourself, in fact your image, is called a plane mirror. वो मिरर जिसमें आप अपने आप को देखते हो, ठीक है, वो हमारा वास्तव में हमारी इमेज होती है और इस प्रकार के मिरर को हम plane mirror बोलते हैं। ठीक है, जैसे आप एक मिरर के सामने खड़े हो तो उसमें आप जो दिखाई दे अपने आप को देखते हो तो वो आपकी इमेज है, और जिस मिरर के सामने आपकी इमेज बन रही है ना वो plane mirror कहलाता है। A plane mirror is a flat smooth glass surface which is polished silver on one of its faces. ठीक है, जो हमारा plane mirror होता है एक स्मूथ ग्लास होता है, ठीक, बिल्कुल फ्लैट, ठीक है, उसमें किसी प्रकार का कर्व टाइप नहीं होता, बिल्कुल फ्लैट होता है। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, बिल्कुल जो फ्लैट सरफेस है उसकी एक साइड पॉलिश कर देते हैं तो वो हमारा plane mirror बन जाता है। The other face is used as a reflecting surface. तो जो दूसरा सरफेस है वो हमारा रिफ्लेक्टिंग सरफेस के रूप में यूज करते हैं। To understand more about a plane mirror and the image formed by it, let us perform an activity. ठीक है, plane mirror को हम और plane mirror जो इमेज बनाता है इसको और भी अच्छे से समझने के लिए आइए हम कुछ ये एक्टिविटी करते हैं। तो सबसे पहले हमारी एक्टिविटी वन, देखिए आपने एक plane mirror ले लिया। Take a plane mirror with a stand और a support so that it can stand vertically upright. आपने एक plane mirror ले लिया, उसको एक सपोर्ट के सहारे खड़ा कर दिया, ठीक है, बिल्कुल सीधा। Place the mirror on a table, table को, मिरर को टेबल के ऊपर रखिए। And put a toy drummer in front of it. ठीक है, तो एक खिलौना ले लिए, ले लीजिए जो ड्रम बजा रहा है, ठीक है, उसको उसके सामने रख दीजिए। जब आप उसके सामने रखते हैं तो there will be a clear image of the toy visible in the mirror. तो आप देखोगे कि जो टॉय की है बिल्कुल क्लियर इमेज है वो आपको मिरर के सामने दिखाई देगी। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं स्टूडेंट्स कि एक जो आपका टॉय है वो मिरर के सामने है। ठीक है, तो अब आप क्या-क्या इसके अंदर ऑब्जर्व करेंगे, ठीक है, तो वो ऑब्जर्वेशन आप नोट कर लीजिए। तो अब हम जो ऑब्जर्व कर रहे हैं वो सामने देखिए, तो इसमें आप देखेंगे carefully note, note the size of the toy and the size of its image. तो सबसे पहले आप क्लियरली देखें कि टॉय की साइज है वो क्या है और जो आपकी इमेज बनी है उसकी साइज़ क्या है। Do they appear to be equal, क्या ये इक्वल दिखाई दे रही है? ठीक है, तो अगर इक्वल दिखाई दे रही है तो बोलिए यस, तो यस you are right. तो यहाँ से आप एक प्रॉपर्टी पढ़ेंगे plane mirror की कि हमारी इमेज और ऑब्जेक्ट की साइज़ है वो सेम होती है। Also note that the image is an upright image just as the toy object. ठीक है, दूसरी चीज़ आप क्या ऑब्जर्व करेंगे कि इमेज आपने सीधी रखी है तो आपको बिल्कुल सीधी ही आपने ऑब्जेक्ट को सीधा रखा है, सॉरी अगर आपने ऑब्जेक्ट को सीधा रखा है तो आपकी इमेज भी है वो सीधी बनेगी। ठीक है, just as to toy object, जैसा कि आपका टॉय ऑब्जेक्ट रखा है, मतलब जैसी परिस्थिति में आप मिरर के सामने ऑब्जेक्ट को रखते हो, सीधा रखोगे तो सीधी बनेगी, अगर उसको उल्टा करके रख दोगे तो इमेज आपकी उल्टी बनेगी। Now wind the key of the toy just a little without disturbing it position. ठीक है, तो अब आप क्या करेंगे, उस खिलौने में चाबी भर दें, उसको बिना हिलाए डुलाए। ठीक है, तो जब हम उसके अंदर चाबी भरते हैं तो क्या होता है, the toy would move its arm alternatively and the same would happen to be image as well. ठीक है, तो जिस प्रकार से टॉय है उसकी आर्म हिलती है तो बिल्कुल ऐसे ही इमेज की जो आर्म है वो हिलेंगी। Watch the toy object and its image very carefully. आप उस टॉय ऑब्जेक्ट की जो इमेज है वो काफ़ी सावधानी से देखें। You will observe that when the right arm of the toy moves up, कि जो टॉय की जो राइट आर्म जब ऊपर मूव करेगी तो image left up its left up it left hand, and when the toy left up the left arm it right arm will goes up to the mirror. मतलब अगर ऑब्जेक्ट की राइट आर्म हिलेगी तो आप देखोगे कि जो इमेज है उसकी लेफ्ट आर्म हिल रही है, और जब आप ऑब्जेक्ट की लेफ्ट आर्म है उसको हिलाओगे तो आप देखोगे कि टॉय की राइट आर्म है वो हिल रही है। ठीक है, तो इसका क्या मतलब है कि जब ऑब्जेक्ट राइट आर्म को हिलाता है तो आपकी इमेज है वो उसका लेफ्ट हैंड हिल रहा है। ठीक है, तो जो ये फिनोमिना होता है स्टूडेंट्स, इसको हम लेटरल इन्वर्जन बोलते हैं कि जो हमारी इमेज है उसका क्या हुआ है, लेटरल इन्वर्जन। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि वो हमारा क्या है, लेटरल इन्वर्जन। तो आप लोगों ने क्या-क्या देखा इस एक्टिविटी में? आपने पहले तो ऑब्जर्व किया कि ऑब्जेक्ट की जो साइज़ है, इमेज की भी साइज़ उतनी ही होती है। पहली चीज़ तो आपने ये ऑब्जर्व करी। उसके बाद दूसरी चीज़ आपने क्या ऑब्जर्व करी कि अगर आप सीधा रखते हैं ऑब्जेक्ट को तो इमेज भी सीधी बनती है, ठीक है। अगर आप ऑब्जेक्ट को टेढ़ उल्टा रख देंगे तो इमेज भी आपकी उल्टी बनेगी, ठीक है। और तीसरी बात आपने स्टूडेंट्स क्या नोट करी, थर्ड में हमने देखा कि अगर इमेज का हम लेफ़्ट हैंड हिलता हुआ दिख रहे हैं, ध्यान से देखेंगे तो इमेज का राइट हिलेगा। मीन्स इस फिनोमिना को भाई लेफ़्ट साइड राइट में दिखना, राइट साइड लेफ़्ट में दिखना, इस प्रकार का जो फिनोमिना है इसको हम लेटरल इन्वर्जन बोलते हैं कि हमारा क्या हुआ है, लेटरल इन्वर्जन। तो आप लोग जब प्रैक्टिकली कोई चीज़ करके देखते हैं, ठीक है, जैसे आपने प्रैक्टिकली करके देखा तो इससे स्टूडेंट्स क्या होता है, अगर हम उसको केयरफुली एग्जामाइन करें तो उसकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो हमारे सामने आती हैं, ठीक है। जैसे कि हमने ये एक एक्टिविटी करी और इसको जो हमने केयरफुली एग्जामाइन किया तो इसकी प्रॉपर्टी हमारे सामने निकल के आई, ठीक है। तो हम इस एक्टिविटी से मिरर की तीन करेक्टरिस्टिक्स उनके बारे में समझ गए हैं, तीन करेक्टरिस्टिक्स हैं वो हमारे सामने आ गई हैं। तो स्टूडेंट्स आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो जब हम लेके आएँगे तो उसमें और हम ऐसी एक्साइटिंग एक्टिविटीज़ करेंगे और उनको ऑब्ज़र्व करेंगे कि वो हमें क्या बताती हैं। तो स्टूडेंट्स आप लोग इस, इस एक्टिविटीज़ जो हमारी एक्टिविटी वन है स्टूडेंट्स, इसको आप घर पे कर सकते हैं। तो घर पे आप करके करने की कोशिश करें, करके देखें कि जो बताया गया है वो सही है या गलत है, ठीक है। और आप मेरे को भी बताएँ कि आपने एक्टिविटी करी और जो आपने यहाँ सीखा क्या एक्टिविटीज़ में आपने वही पाया। तो इस प्रकार की एक्टिविटी स्टूडेंट्स आप क्रिएटिविटी के लिए अपने घर पे करके देखा करो, क्योंकि, क्योंकि ऐसी एक्टिविटी जिसमें हमारे पास अगर अवेलेबल है, ठीक है, मटेरियल अवेलेबल है, मोस्टली ये सबके घर में मिल जाता है। ज़रूरी नहीं है कि आप जो टॉय हैं वो सेम लें, कोई भी टॉय हो सकता है, ठीक है। तो आप लोग अपने घर पे करके देखें, ठीक है। तो जो हम करके देखते हैं वो चीज़ हमें फॉरएवर याद रहती है। तो आप कोशिश करें इनको करने की। तो स्टूडेंट्स आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। Thank you.